इंस्पेक्शन नों आपड़े थोड़े शर्वाद करीती बात करीती के इंस्पेक्शन इट शू छे इट बेजिकली प्रोसेस ओफ वरिफिकेशन के वस्तु आपड़े जे स्टांडर्ड प्रमाने यहना माप बन्या छे के ने अथ्वा जे रिते जुईये छे ए क्वालेटी जहाता है के नहीं, यह पंञीऊ के इंस्पेक्शन आपने जारे करीये छे प्रोसेस माँ तो it can be inspection of raw material or it can be a inspection of material under the process. कैसीं जरे वापर काम थतु होए, अथ बनतु होए, यह प्रोसेस दर्मेपान आपने शो करीये छे इंस्पेक्शन करीये हे जय आ्पने खबर पड़े, क् प्रोड़क्ट खराब तो न थी अथवा कोई डिपिकल्टी होई अथवा एरर आपने जणाया तो आपने आपने शू करीए से साइड मा करी शक्किये छी और ने अधिश करवानु छे तो यहना एक कारण हो चे के करवानु पड़े राइट फो अब्जेक्टिव और नेड विल आंसर देट क्वेस्टेंस तो इंस्पेक्चन नू हेतू सू चे अब्जेक्टिव सू चे तो सवती पहला के प्रोड़क्ट चे नू पॉफोमस के उचे एने चेक करवू चे तो सू करू अपड़ से यहाव टू रण त्मार इने सू करव़ा भी पड़ से आन्ने रण लेओ पड़ से ने नौटिंग डाउन करू पड़ से ते सीवाई त्मार एंजिनेने परफोमस करू चे केटलू टॉर्क आउटपूट आभ़े चे केटलो maximum speed सुधी दोड़ी सके चे, केटली heat generate थाये चे So this is only, it's called performance, right? So to get the idea or data related to performance, you have to go for inspections, right? इतला माटे product नी काबल ये check कर भी होया, तो ये नों inspection कर वो पड़े तो आये पहलो objective चे, हेतू चे BG वस्तू चे चे के inspection कर वाती आपने सुखावा पड़े कभी खराब quality नी product होया, याने अलग करी सके, that is simple thing मैं गई काले उद्राणा पी तो lemon juice नू, right? जो lemon juice खराब बड़े, अना अपने में मान नापी देए, तो सुथा आपने impression थोड़ी खराब बने, right? तो ये ना थाइटला माटने आपने सुखावा चे के lemon juice बनाये होए, बना ती वाकर थे थोड़ो टेस्ट करिये छे, अने टेस्ट करिये अने हमाँ जे पन कही खुटतू होए, ए प्रमाणे आपने एमाँ एड करिये छे, आने सारो बनावा प्रायतने करिये छे अहीं इंडेस्ट्री माँ पने इस कंसेप्ट चे के इंस्पेक्शन करवानों एक बिजू रीजन ये छे है के खराप ये प्रोड़क्ट होए, एने सु करूँ पडे, प्रोड़क्शन लाइन माथी अलग करवानी, जे थी करिये ने एक खराप प्रोड़क्ट उपर बाकी प्रोड़क्शन करवानी होए, तो एना उपर करे लिए पाच्छनी बद्दी प्रोड़क्शन लाइन पैसों बद्दूज बगड़क्शन लाइन So that's why it's a very important objective of inspection, right? To segregate, to find out the inferior quality product, right? And the third object is to prevent poor quality product reaching to the customer, बहु अगत्यन हो छे, यह वड कस्टमर बहु अगत्यन हो छे, जो कस्टमर ने खराप प्रोड़क्ट में आपसो, तो तमारो जे इंपरेशन चे मार्केट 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 सेयर चेसु थाई जाए, ड्रॉप थाई They want to give a quality product to the customer, पन ये क्यारे थाई सके है के वस्तु तमी जे बनाव अचो इंडस्टी मा ये बराबर छे, ये इने inspect कर भी पड़े, चेक कर भी पड़े, Hence, you are going to deliver quality product to the customer, right? So this is very important aspect, okay? So thereby, they are maintaining the customer satisfaction and interest, और you can say reputations, right? अपड़े बात कर ये के, I don't know के तमने कर आच काबर हुआ, के 2010 ये बेजा दस पेला, के Nokia कंपणी नू दब दब होतो market मा, right? पन जारे smart phone नी सर्वार थाई, तारे Nokia कंपणी ये जे छे, ये market ने वीचारी ना, सकिक पी customer ने वे सूज हुई ये accept ना करी शकी, ये वीचारी ना सकी, तो आजे company छे नी market मा, कई शका है, right? And there another company that comes in picture, right? So customer need is very important, जरूर याद बहुँ अगत्या नी छे, ये जरूर या संतो साय क्या है, के जारे वस्तु नी quality सारी होय, तोश, right? That's why inspection is directly giving you, or giving help you to produce quality product, right? Now, let's say, need of inspection, गणी मार चोकरावने confusion जरूर याद, जरूर याद, जरूर याद, जरूर याद, जरूर याद, जरूर याद, okay? Now, if you read it, it will clarify it very simply, right? Now, here, inspection is being carried out to check the product quality, right? के product बराबर बने चे, के नहीं, with reference to specified standard, right? आपड़े बात करें के मारी पास एक block बनावो चे, आवा ना ना block बनावो ने मने order मड़ो चे, right? आणी जरू height चे एक एक यट ली चे 10 mm चे, और याद वीड चे के लीचे 20 mm चे, आणी थीक ने चे 5 mm, आवा एक block बने order मड़ो चे, तो हूँं manufacture करू चे और याई ग्रैंडिंग करू चे रहू चे पचिसी मारी ने बनावो चे, बचि आणी उन्चाओ 10 mm, जरू चे तो में आटे मारे सु करूँ पड़ से डाल गेज नो उप्यो करूँ पड़ से अथ्वा स्लीब गेज नो सेटिंग करूँ पड़ से राइट, so that way it's very simple, it is simply check the product quality, तो आज जरूरिया चे, inspection नी के quality maintain कर भी होए, तो यह सु करूँ पड़ से, inspection करूँ पड़ से, with reference to standard, okay, now to maintain, it is also maintain production volume, inspection करो, तोज खाबर पड़े, के बही, रोजना जे quantity आपड़े बनावानी चे, component नी, for example, car, right, तो गणी जे car industry, automobile industry चे, एक के डोड मिरीट मा एक कार सु कराँ जे, output करे च, right, so this is consistence, right, customer मानी जे market मानी डीमानी प्रमानी, optimum ये operate करूँ पड़े, ये मानी constantly चु करूँ पड़े, धरेक production लाइन उपर inspection चालो राकूँ पड़े, right, automobile industry जे के बीचे complex चे, तमने लागे बही, आमासु चे के engine आवे चे, दर्वा जावे चे, ये light pitting ने बदू करी दे, जो, no,each of these components are being verified at every stages, right, and पचलने कर uphill, right, runout करवे चे, right, that's why to maintain the production volume, you need to have a inspection of these things, right, as per the plan. Now, it is also to produce a standard component to meet the requirement of interchangeability, आभा अगे थयर नो topic चे, let's try to understand what exactly means interchangeably indici, इंटर्चेंज करू एटले अजला बटली करवी माली लेए कि आपणा गर्णों कोई दर्वाजो छे एनू मजागरू छे तवा हींज छे तुटी गईू छे तवार बगड़ी गईू छे तो अपने अपने सु करू उपड से 9 लाओ छे अपने सु करू अपने सु मार्केट मा जैसु एन नमूनों लेए काई सु पे मने आऊ एक हींज आपी रथवा मजागरू आपों जा दुकान दार छे एने तो ख़बर छे कि आनी साइस केटली छे के बेड़ो सवाबाय चार नी छे, छोवा नी चार नी छे राइट ए प्रमाने ए सु करू रशे तमने सामे एना जेवूज भीजू आपसे इस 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 ओल रिंटर्चेंजिंजघ न्युकान करों जाए यहू मुझा पड़बर मिलीमिर्मा जो बनाएलू हू रिंटर्यमिर्मा जाड भाना मिलीमिमिर्मा जाड कारू पड़बर मुझा नी तो दरवाजा माउट नी धाय राइट जो ये, why it is important, कारण के आज ना समय नी अंदर घणा बदा component एवा छे, अलग अलग country मा बने छे, तो दरेक country मा जे फैक्टरी मा component बनता हो है, तो एमना common standard उपर बनावा पड़े, जो तम्ये component मा screw millimeter मा वापरता हो है, SI standard नो वापरता हो है, तो third party ने order आपे हो है, बीजा कोई component जे ने साथे ने assembly करवाने चे, एने पन एच के भूँ पड़े, के तारे पन SI standard वापर भूँ पड़े, जे थी करी ना जेट्टा पन component बने चे, एक बिजा ने शू करी साच, जे इंटेचेंज करी साच, आज ना nut bolt चे, तम्ये जो mass produce थाई चे, एक टुट्टी जातो बजर अधे तमने बिजो मड़ी जाए चे, आपड़े बात करी अपर M4 नो bolt, M8 नो bolt, M12 नो bolt, आपने standard size चे, तम्ये आजे कई पन बज़े जाए, तो आपड़े शू करी चे, मार्केट मां जी ने शू करी रिपेर कर रही है ये चे, परणे क्यारे पॉसिबल चे, के एना जी भी टूटे ली वस्तु मार्केट मां नभी मड़ी सक्के चे, एज size नी, एज dimension नी, एज standard थी बनाये ली, जे थी करी ने आपड़े ये वस्तु ने रिप्लेस करी सक्के चे, चे, ना दो फोर्थ नीड अफ इंस्पेक्चन इस तो मेंटेन दे एकोनोमी इन प्रोडक्शन, और दी ओवरल प्रोफित इन दे बिजनेस, नाव सी, ये वाव तो अंडस्टेंड आज सू केवा मागे चे, के मेंटेन एकोनोमी इन प्रोडक् में प्रोडक्ट नहीं बात नातिये करता के जे यूनीक वाए चे, मोटा बागे आपड़ी जेटली पन इंडस्टी छे, के वी चे मास्ट प्रोडूस इंडस्टी छे, so obviously their cost per piece is always lower, right, it can be maintained through inspection constantly, के तेमा मत्रील चेंज करो, कस्टमर ना फीडबेक लो, येमा आभी जरूर छ थोड़ी चेंज लाओ, so that way you can bring down the production cost, and what happened, because of that, you are selling more product, right, हुम बात करो, कदाच तमने खबर नहीं होई, let me talk about 2007, right, in 2007, 1GB pen drive was costing around 1200 रुपीज, right, मैं पर्चेस करे ले चे, एटले काउच हो, right, तो 2007 मां 1GB pen drive ने cost के ले थी, 1200 रूपिया, आज अटलाज रूपिया मां के ले आवे, you can say even 128 रूपिया आवे, का तो 64GB ने pen drive ने, just look at the difference, के ते वर्स पहला सूँआ तू, आने अतरा सूच हे, छे तो pen drive ने, so because of advancement of technology, and the production of the cost, it get reduced, तमने ओच्छा पैसा मां वधारे capacity ने, pen drive माड़े चे, this is what the inspection is happening over here, right, तो economy पन माड़ी, तमारू profit पन मादे, काने के लोको अवाद रसू, गरज हाई capacity ने pen drive ले चे, 8 रूपिया मा, right, so this is what the output or benefit of inspection, तमे स्कूल मा के routine मा, आ सब्दो वापरे ला चे, आथवा सांबड़े आशे, accuracy, आने precisions, these are very most important words, right, आने समझव पर से, तो methodology मा, समझव मा, easy रे से, let's say, एक उदारन लईया, कि तामे provision store मा जाऊ छो, and you are ordering 1 kg सूगर, हमें 1 kg सूगरो चो, खांड मागो छो, एनी पासे थी, आने जे weighing scale से, एना उपर सूगर सो, तामें मुकी दे सो, आने पेलो सूगर से, एक केलो नहीं थेतियां सूदी, यह साइड मा थी, एक बॉक्स मा नाक्या कर से, जो एक किलो पहुंच से, पछे इने पेकिंग करीन तम ने आपी दे से, तो what exactly he is doing here, he is measuring the weight, right, simple, खांड नाके छे, यह यह डिस्प्ले उपर चेक करे छे, एक किलो थे, जो पेक करीन तम ने आपी दे से, तामें लईने गरे किलो थी, ओची पन होई ही शक्या छे, इट इस नोट नेसेसरेली, एगजेटली, 1.000000 केजी होई शक्या, जरूरी नाथ, इस डिपेंड ओन दे वेइंग स्केल, प्रिसीजन और एक्योरेसी, नौ आ बे टम जे छे, एक्योरेसी प्रिसीजन यहने अपड़े समझ हूँ छे तमें मागी एक किलो ग्राम, एने कराज बनी सेके के पचास ग्रम थोड़ी वदारे आपी होई, कांके मानस चाहिए नाक तो होई तो 1.000000 समझी जाए के यहाई किलो थेगे, एक थी वो छू तो नहीं जा पेर, ने तो आपड़े पूलिस हुती है, so what the whole store is about, आनू of you, right, industry मा आपड़े सु करवानू चे, component बना ये चे, यहने measure करवा पड़े, हवे जारे measure करवानी वात आवा चे, तो measuring instrument पर शेनू चे, यह industry माच बना ये लू चे, so it has some error, inbuilt error, right, so whatever you going to measure, using measuring devices, may not be true value, true value ना पन होई, मारी लोग के भी मारे 100 mm diameter चे, round bar बनावानों चे, ने, माप मानों चे, तो भर्नीर के लिए पर थे मापा बेस हो, तो बनी सके, it can be 100.01, or it can be 99.98, right, something like that, right, यह होई चे, तो तमारे जो ये चे, 100 mm dimensions, round bar उपर, पन जारे manufacturing करी ने, measure करवा जाओ चो, तो तमने आव के अलग value म के लिए चे, 100, अने measure value के लिए 99.98, अथवा 100 थे थोड़ी बदा रहे चे, right, so here, you have to understand, I want to tell you the, what's the difference between these two words, right, so it is related with the measurements, accuracy अने precision ये measurement साथे संक्डाया लाचे, now let's say, accuracy and precision are two important factors to consider while taking measurements, माप ती वक्ष थे जाका माप, right, now these both reflect how close measurement is to the known value or accepted value, असब दो समझ वाजेवा चे, बले इंगलिस माचे, पनता में जे मापो चो, मापे ली वस्तू अथवा माप केटलू साचू चे, अथवा नजीक चे, साचा वेल्यू नी, ए आबे सब दो define करे चे, let's define first the word accuracy, accuracy, its ability of instrument to measure the accurate value, is known as accuracy, very simple word, in other words, जो सादार सब्दों मां समझ हू है, अन्य याद राको हू है, तो you can say, in other words, it is closeness of measure value, के मापे ली वस्तू केटली close से, standard value साथे, अथवा साचा value साथे, is called accuracy, right, and precision सुछ है, again it's a closeness of two or more measurement to each other, आ सब्दों महत्वनों छे, हावे उंसु केवा मां गुछू, आपड़े जोई ये, चला मारी पासे 100 mm नो round bar छे, मारे test करवा छे, right, हावे तामे माप पानु सरू करियो, तो पही 101.1 आयो, पेलो round bar बार बार छे, बीजों छे 99.99 mm आयो, 36, 100.01 mm आयो, right, okay, so here all these dimensions are very close to the 100, so you can say these three measure values are accurate, almost accurate, right, पर्ण अवे, what about precision, अवे, precision नी बात करिये, तो आद त्रणे त्रण माप या से सू एक बीजानी नजीक छे, माप या डाइमेंशन सू एक बीजानी जो नजीक होई, तो it is called precise measuring instrument or measured readings, right, so accuracy issue छे के तम ही जावस्तू माप पोचो एक साची value नी केटली नजीक छे, जो बहुँ नजीक होई, let's say this is 9.99, एक 100 बराबर छे, almost नजीक छे, so this is called accurate, this is called accurate reading, right, पर्ण दारों के एक सो ने एक पॉइंट अग्यार करी दो, तो आ थोड़ू वदी गयावाई, right, it is more than 1 mm, एक mm करता भी वदा रहे छे, यहां केटलू छे, dot 01 चे यहां 10 micrometer थी नानू, so this is more accurate reading than this reading, okay, because this reading is very quite close to the true value, but this reading 101 is far away from the 100, so it cannot be said accurate reading, तो accuracy छे, आपने measure value, अने true value केटली एक भी जाने नजीक छे, यह ना उपर डिपेंड कर से, अने precision नों मतलब यह हो था है, कि जे वस्तु तामें माप पहुचो reading एक करता वधार रहे लोँचो, तो लेधेला reading एक बिजाने केटली नजीक आवे छे, यहां कई सका है repetitiveness, precision is also referred as in two different way, repetitiveness और reproducibility, right, so here it refers same product, same instrument, identical condition, location and environment over a short period of time, माली लेक्या तर आपने लेब माँ बैठा छे, metrology नी ब्रावेच, आपने पास स्टुडेंट छे, अमने को उबेलो वरने केली पर लेईलो, और राउंड बनो dimension मापो, then what it does mean, कि instrument सेम छे, मानस पन सेम छे, लेब नू environment पन सेम छे, पने एक स्टुडेंट माँ पे छे, पची बीजा स्टुडेंट नू बार आवे छे, जो आ रिते आपने एककज इंस्टूमेंट, एककज अन्वामेंट मा रही है, थोड़ा समय मा आपने रीडिंग माँ पे अन्ने एक रीडिंग आया करे, 9.98 आवे, कोई छोगरा ने 9.97 आवे, कोई ने 9.01 आवे, तो थो दीज आल कॉल प्रिसाइज रीडिंग, कराण के एक बीजा नी नजीक छे, measurement, closeness of two or more measurements to each other, तो अब अब दा रीडिंग के वाँ छे एक बीजा नजीक छे, तम कही शका का precise reading छे, repeat थाय छे, right? Now, again, precision is also termed in different way, reproducibility, it's the same concept, refer to the measurement of same input quantity, करे तमें distance मापँ मागो छो, right? dimension मापँ मागो छो, with different condition, with different devices and different location and environment at different times, तो आने के वाँ, reproducibility, this is more important in mass production, के जारे बीजी कोई कंट्री माँ वस्तु बनती होए, तो समय अलग वाई शके, स्तान अलग छे, temperature अलग वाई शके, बराबर शे, पन छता जो तमारे इंटरेचेन में प्रोड़क्ट बढावी होए, तो रीप्रोडुसिबिलिटी सारी होवी जो ये, तो प्रीशिजन साल अलग शेनों सीनोनेमसली, रिफोर्ड आज रिपीटिबिलिटी और रीप्रोडुसिबिलिटी आज अलग वाई, राइट रीपीटिबिलिटी बोलो, तो सेम एकज परिस्तिती माँ, एकज इंस्टुमेंट, एकज मानस, मानस खाली बढ़लाए, पन समय ये नाज रिपीटिबिलिटी और रिपीटिंग करिए, रिप्रोडुसिबिलिटी तो परिस्तान बढ़लाए, कंडिशन बढ़लाए, मेजरिंग कंडिशन बढ़लाए, तो अपन तमने रिप्रोडुसिबिलिटी ये डिवाइस निकेवी छे, सारी छे, अपने थोड़ू अपने डिटेल माँ समझवा, प्रायत न करिए, आ ग्राफ जी आपे लो अच्छे, पिक्चर छे ना उपदी समझगे, पहली फिगर सुखे वाँ माँगे छे, कि डार्ट तमे जे फैंके आचे, अपना इने बूल्जाई के ज, तो चारे चार सेंटर माँ लागे लाँ छे, आपने जवानू क्या होए, अमेशा सेंटर माँ, सेंटर माँ आपने सु मड़े, पहली फिगर माँ सु छे के चारे चार डाण के लागे लागे छे, तो आपने सु कही सकते है, कभी आज चार रीडिंग आया है, तो हैने सु कही सकते है, धे आर हाई एक्यूरेट और हाई प्रिजीजन, के हैं कि center माज पढ़वा जोई है center माज पढ़ए आचे है एटले जे माँ पूछे true value अने जे measure value छे बढ़ने में चे difference क्यों हो छे बिल्कुल नथी काण के center माज जेगने पढ़ए आचे तो इस reading is called highly accurate reading साथ है चारे चार एक बिजानी के वी छे नजीक छे दूर नथी तो आपने नाखवाना चे center माज पढ़वा जोई है तो आई कई साखाय के it's having low accuracy accuracy के भी थे को लो थेगी के आपड़े center माज जावानू जेगे आपड़े आई आया चे राइट so there is a large difference it's a large difference so you can say these four readings are not precise but they are having high precision के एक बिजानी ना जीक छे एक बिजानी दूर ना थी अवे त्री जू पिक्चर छे फीगर तमें जो सो ते हमाँ खाबर पड़ से तमने के चार रीडिंग आपड़े लिदा चे चार वखत वें क्यू तो चारे चार नूस्तान के उच अलग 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 छे तो आम कई सका है low precision छे एक बिजानी नजीक ना थी साथे चारे चार रीडिंग के वा छे सेंटर थी अलग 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 छे तो आम कई सका है कि आज चार रीडिंग आवया छे अथ्वा तो चार वकत आपड़े थ्रो फेक्यों छे यह accurate पन ना थी और precise पन ना थी इस आवड आपने चार रीडिंग के वा छे चार रीडिंग के वा छे शेंटर मा छे तो आम कई सका है कि अब आपड़ेशी के वी छे यह चे प्रिसीजन के वा छे यह यह तो आपने चार रीडिंग के वा छे अने प्रिसाइज पन छे अवे आ बदा रीडिंग के वा छे एक बिजाती दूर छे तो प्रिसीजन छे के लिए नो टीजन प्रिसाइज पर्ताम आकाई शका हो के एक्यूरेसी के विछे छे आ के एंक सेंटर नहीं ठोड़ा नजिक मंजिक छा राइट इसकोड़ेशी राइट तो फीगर मत हमने आऊ मर से, जो, के एकुरेसी ओछी होए, तो अजे ग्राप चाहे सू था, जैसे वाइड ओपन थी जैसे, पच्छी आ थर्ड रीडिंग नी बात करिया आपड़े, तो हमा के ऊछे, के पांचे पांचे पांच रीडिंग के वाच एक बिजानी ना जीक चे, तो हम कही साइखा के प्रिजिजन के ऊछे, येस, प्रिजिजन और प्रिजिजन इस देर, ओके, बट वट अबाउद अध्यक्राइजी नो, अब ये पांचे, जो, आपड़े आवां जो, जो, आउज आ जो, आ जो, आईग ये, ऐसे थाए के जो, शिफ्ट थाईए, जो, this case is high precision and low accuracy same way in a fourth case we have a scattered value right एक भी जादे के उचे दूर छे अने center मा पन ना थी तो हम कई शेके precision पन ना थी साथे साथे accuracy पन ना थी right let's take an example similar figure आपने textbook मा ती लिदेली छे age रिते समझवा माटे बे मानों सो छे आपने का युके भी तमारी पास आएक भूक छे जैनी length के लिदे, true length के लिदे छे 17 के जै भूक छे भूक आपे लिदे छे यानी लंबाई आमने मापपानी वाद करी right तो लंबाई के लिदे छे 17 cm आपने खबर छे आ रिडिंग आपने सू छे खबर छे तो पहलो परसन छे यानी सू करी रिडिंग लिदो measurement करी तो पहलो रिडिंग यानी सत्तर आयो बीजु के वह आउ 16 हायो 3rd was 18 and last one is 15 cm बीजो जै मानस चे याने age books आपने मापपा माटे कई तो यान्नू पहलो रिडिंग आवी छे 15.5 छे, then 15 अगें पहलो रिडिंग आवी छे पहलो रिडिंग आवी छे 17, 16, 18 आवी छे 15 आवी छे तो यान्न कई शेका है कि आईया स्केटरिंग छे प्रिसीजन नथी एक बीजाती रिडिंग के वाँ अलग अलग आवा छे बीजानी बात करिए तो आव बदा रिडिंग के वाँ छे एक बीजानी नजिक छे तामें जो पंदर-पंदर कॉमन छे 15 इस कॉमन, हम कही शेका है हाई प्रिसीजन छे इट इस हाईली प्रिसाइट, बट लो अकुरेसी, वाई सत्तर ती गणा दूर छे इस लो अकुरेट यह केवी शे मौडरेट अकुरेसी चे सत्तर असोड अडार नजिक छे सत्तर नजिक छे पंदर-प्रिसीजन के वाँ छे के बद्दा रिडिंग एक भी जा थी अलग छे, जो मौडरेट अकुरेसी अने पूवर प्रिसीजन तो आपने रीडिंग उपा दिखाबा पड़े Let's take one more example Here in the following reading आपने अपासे त्राण सेट छे तो पहलो सेट छे 18.2 18.4 and 18.35 Second set is 17.9, 18.3 and 18.85 and the last subset is 16.8 17.2 and 19.44 हवे या त्राण माती accurate कौन छे और प्रिशेस reading काया काया आधा त्राण नहीं बात करिए तो आपके ये अडर अडर काया वाचे common छे, so you can say they are highly accurate as well as highly precise, okay now what about second reading slot कभी आद त्राण reading ली देला छे, तो बे एक भी जा नजी काया वाचे, हम कहीं सकाया है तो high accuracy तो छे, पन precision के उचे नथी अना थाड़ नहीं बात करिए, तो बद्धा ना पेला डीजर के वाच आला कर लाग छे, तो हम कहीं सकाया है low precision and low accuracy right, so this way you can strengthen your concept, right same way अपन एक बिजु गुदान आपे लूँछे के एक density छे लिक्वीड नी आपन एक खबर छे, it is 3.11 ग्राम पल मिलीलिटर अब रिजल्ट दीदा छे, टेस्ट रिजल्ट दीदा के एक, आब 3.17, 3.18 and subsequent we have readings, right तो हम कहीं सकाया कर जो आ रिडिंग आयो छे तैने शो कहीं सकाया precise छे, बद्धा माँ पहलो डीजिट के वो छे repeat थाये छे, right so they are precise, but not accurate, why not accurate आपड़े जोईए छे 3.11 11 नी नजिक नथी, पाचन ना चे डीजिट छे 11 नी नजिक नथी, that's why they are precise, but not accurate similar रोए आपड़े second test लिदो तो हम 3.01 आयो, 3.89 आयो, 3.50 and 5.99, तो हम कहीं सके बढ़े सू छे नीदर, तो हम एके नजिक नथी, नजिक तो छे ज ने, पाचन बदा डीजिक ये वाच अला गल लग छे, right, तो हम कहीं सका है कभी याँ precise छे, reading precise कहीं सका है, पड़े accurate बिलकुर ना के वाई, not accurate ओके, because they are getting repetitive, आप बदारे repeat थाई छे, एक भी जानी नजिक छे, right so you can say it is अग्यारी नजिक आवाच छे, so it is called little bit accurate, but low precisions, or not precise and the fourth case is 3.11 12, 12, 10 तो आप बोथ छे, कभी high accuracy पन छे, accurate पन छे, अने precise पन छे, right so this is what you have to understand the difference between accuracy and precision हवे केम भणया तो rule number one, आपने समझवान में चे कभी तामें वर्निय के लिपर छे micrometer आवर्यों तामें physics विशे मां subject मां भणे लाचो तो जारे metrology मां तामें आना थी dimension माप सो इंडस्ट्री मां, right तो एं dimension जे मापे लूँ छे एं accurate छे के precise छे तामने खबर होई जी measuring device तो तामने शू आप से value जाप पानूँ छे ने तमने का 10 mm नो डामेटर छे ने तमने टर्निंग कर जी ना वे तमने माप वाचो तो एक राट 9.8 mm होई छे पड़ यू हव तो अंडस्टेंड इस एकुरेट और प्रिसाइस तमने खबर पड़ भी जो ये आपन आटली खबर छे ये प्रिसीजन इस सिम्पली कंसिसेंसी ओफ मेजर्ड वेल्यू कॉंटिटी तमी जा माप वो छो ये मापेला माप एक बेज़ किरला नजिक छे जो नजिक आवे तम कई शगा ये सुच है प्रिसाइस डवाइस जे मेजरिंग डवाइस जे accuracy is related to the true value के साचू माप जे हो है फर एक जामपल 10 जो तम ये नजिक आवा छो आपड़े आनी साथे संकड़ायला छे आनी नजिक आवा जो ये it is related to the true value scale and tolerance tolerance अले प्लस माइस आपड़े लिमीट आप ये सी आपड़े जो ये सुचाप्टर नमबर 7 मा राइ it will be more clear so accuracy is more concerned with the scale tolerance and true value it is related to scale only scale अले खाली माप कभी आवी कि 3.15 3.14 ये ने न कई बीजू के concern ना थी it doesn't concern with that right so it's simply a scale only represent the accuracy represent how closely the results agree बहुँ simple वड़ चे बद्दा जडेफिनेशन माथ ही आवा चे ये हू के चे के मापे लिए बस्तू केटली close चे येनू agriness बतावा चे कभी केटली साचू चे to the standard value ये accuracy थी खबर पड़े जारे measure कले वे value एक बिजाती केटली नजिक चे agree with one another right same definition right तो एक बिजाती केटली नजिक आवा चे रिप्रेजेंट करे चे precision accuracy is costly now आ तम केस हो बही ये मा सूं costly let's see let's try to understand simple example ball bearing right let me explain concept of accuracy and its cost ball bearing right ball bearing तमें जो लिए छे smooth हुआ छे जो तमें हाथ मा पकड़ी हुआ और रोटेट करी हुआ ये नूं material पन के ऊचे normal material नथी हुआ तो येने corrosion ना लाग ये ले special alloy steel वापरेल हुआ छे येने grinding करवा मावा छे finishing करवा मावा छे तो जैम जैम smoothness वत्ती जाए product नी येना उपर जै करवी पड़ती process के लिए छे वदार expensive हुआ छे तो जारे जारे तमारे dimension एकदम नजिक जो इता हुआ तमें को भी मारे 10.001 mm जो इसे अथवा 9.999 जो इसे तो इस आर very close dimension पाच्छना जे डीजिट छे त्रण डीजिट छे बे डीजिट छे जेटली पन तमें प्रिसिजन डीजिट वदार सो एम एना उपर करवी पड़ती process grinding आसे पढ़ फिनिसिंग आवे पढ़ शूपर फिनिसिंग प्रोसेस हावे एम करवा एके तमें सूपर फिनिसिंग प्रोसेस करो तो तमारों चेहरों देखाए मेटल उपर जम आपड़े अरिसा में देखे शे एवी सपाटी सर्फेस तमें स्मूद बनाई शको चाप पन एक करवा माटे टाइम वदारे जाए अने expensive devices वापरवा पड़े equipment वापरवा पड़े that's why accuracy is costly जो तमें accuracy वदार सो वदारे नजिक लेव ऊचे dimension 10.0 जेके 10.00001 सुदी जोई से तो तमें बीजा बे digit एड करेया तो वदारे expensive equipment जोई से आ dimension एचेव करवा माटे that's why it is clearly written accuracy is costly right जयां सुरी जरूर ना हावा तियां सुरी high accuracy काम वगन आपाम आवती ना थी एले optimum जितली जरूर हुआ एटली जापाम आवा एचे now it is essential to maintain the precision for functional requirement see this is very important functional एटले काम जो 40 जतु हो एडाइमेंशन थी जे मापेला डाइमेंशन थी तो एडाइमेंशन थी तो एडाइमेंशन थी तो काम चाली जैसे right this is what the difference is right they are essentially to maintain the precision for functional requirement so there are certain parts और assembly which are simply must function as per the requirement जरूरी ना थी के एड़म finishing वाड़ा हो जी बस एडाइम काम था हो जी in that case precision is important right now few more thing is accuracy is related with the grade of tolerance हव्या tolerance ने grade बदू सू छे ये आपड़े चेप्टर मा next 5 चेप्टर मा जो वानू छे पड़ेम कई शका के जेम जेम accuracy वच से एमा जे grade आपड़े आपिये छे ये मा चेन थाया करें so grade आपड़ेंस नथिंग बदू डिफरेंस बीट्वीन टू डिमेंस्टन्स सामसामेना ब्या कमपन वच चेप्ट डिफरेंस छे जेटलो नानो होए ये टली accuracy छे वधारे जो ये dimensions controlled वधारे जो ये महंगो component बनतो जाया ये बहु उचा component छे for example bearing छे राइट engine cylinder छे के जेम पिस्टन up and down था छे तो येमनी बेनी बच चे dimension difference छे बहु प्रिसाइज होए ये तमारे शो करू पड़े बोरिंग करू पड़े drilling machine maximum drilling करी सके छे एनी capacity ये टली छे तो ये कई range माँ वधारे परिसाइज जासे तो simple के अड़धा थी एक नो whole parts अलग-अलग dimension त्यारे वधारे साच go round drilling तमने करिया आपसे और ये बदा जी तम्हे whole parts अड़धा ना एक ना drill थी तो ये एक बीजाने के नजी काव से ये बदा ना whole नो dimension के वह नजी काव से पड़ तम्हें ड़ड़नी capacity माँ जासे अने पची whole parts हो तो आ whole ना dimension और difference के अलग-अलग आवसे, so precision is related with the capacity range next video मा आपड़े आगर जोई सुके जे topic छे आपड़ो कभी calibration सुचे ये बदा आपड़े समझीशो